सिर्शाजिला के CIE कालावाले पुलिस पुलिस सदिक्षक वुपेंदर सिंग के कुशल नेतरितों में कारे करते हुए गाउं लकडावाली में पीनबी मेनेजर कमल कटारिया के अपरन केस में पंजाब के मलोट एरिया में बड़ी कारवाई करते हुई गैंग के मुख्य सरगना सही चार बदमाशों को काबू करने म बड़ी सफलता हाशिल की है पकड़े गए आरोपियों के पहचान जशन दीप सिंग उरफ जशन पूतर धरमेंदर सिंग उरफ डीसी वासी जगमाल वाली साहिल उरफ पैट्रोल पूतर संजय कुमार वासी सुंदर नगर मंडी डववाली बुटा सिंग पूतर सविंदर सि सिंग वासी शेरगड वै हर्श कुमार उरफ ग्यानी पुतर सुखा सिंग वासी सुंदर नगर मंडी डववाली के रूप में हुई है अभी तक दो आरोपी फरार बताय जा रहे हैं पुलिस का कहना है कि जो दो आरोपी फरार हैं उनको भी जल्द से जल्द गिरफतार करने कि कोशिश की जाएगी उन पे जो पुलिस अपनी टीम के साथ लगी हुई है फिलहाल जो चार आरोपी है जो पकड़ में आये हैं उन चार आरोपियों को कोर्ट में पेश कर अदालत में पेश कर उनका रिमांड मांगा जाएगा और रिमांड के बाद उनसे जो आगे की कार अप्रैल को कालावाली विदान सबा के गाउन लकडावाली के पंजाब नैशनल बैंक के मनेजर को रश्ते से अगवा कर लिया गया था वो खबर भी हमने आपको दिखाए थी और अगवा करने के बाद जो है उनको 7 लाख रुपए की फिरोती ले करके उनको वापिस छोड़ लिया गया है फिलाल दो आरोपी फरार हैं और दो आरोपियों की तलास जो है वो पुलिस को अभित्र लगातार जारी है अभी तक अगर बात करें तो कैश जो बैंक मनेजर को छोड़ने के लिए उनको दिया गया था आरोपियों को वो कैश अभी तक बरामद नहीं हो पाया तो दो आरोपियों की गिरफतारी के बाद क्या वो कैश ब्रामद हो पाएगा ये सबसे बड़ा सवाल सामने आता है जिसने इस केस को ट्रेस करा मात्र 24 गंडे के अंदर एंड उसमें हमने एक जो किरिमनल है उसमें पंजाब का मोस्वांटेड क्रिमनल भी ए उसको भी पकड़ा है तो इसमें चार किमनल हमारे पकड़ा चुके हैं और दो को भी हम जल्द द पकड़ने का पूरा प्रयास करेंग अभी हम लोग उनकी रिमांड वगरा लेंगे जो भी किरिमनल है और रिकवरी का प्रोसीजर उसके बाद होगा जैसे हमें इस वादात के बारे में पता चला था तो मैं मेरी टीम और मैं कुछ मौके पहुंचे थे और हमने उस पूरे सीन को रिक्रियेट करा था जब बैंक मैनेजर को पकड़ा गया था तो उसको काफी जगा दीन चार घंटे तक वहीं गुमाया गया था सारे एरिया में तो हमने उस पूरे एरिया को रिक्रियेट करा गया और उससे कुछ हमारे तथ्थे हमारे सामने आए उस सीन को recreate करने के बाद और उसमें हमारी फिर investigation चली आगे